देश की राष्ट्रे राजधानी दिल्ली में उत्तर पूर्वी छेत्र में एक इलाका है दिलशाद गाडन और वहाँ पर भाजपा के चुने हुए सांसत परवेश वर्मा ने आज से करीब दो दिन पहले एक निहायती भड़काउ भाशर दिया वहाँ पर एकत्रत भीर से उन्होंने बोला कि अगर तुम उन लोगों को समझाना चाते हो ठीक करना चाते हो तो उनका पूर्व भुशकार कर दो उनसे सबजी फल और तमाम अने चीजें मत खरीदो खूब नारे भी लगवाए एक और भाजपा के शिरोमणी है लोनी से विधायक है नंद किशो और गुर्जर वो तो दो हाथ आगे चले गए उन्होंने तो ये तक कह जाना कि जब घाजिया बाद में सूर कटता है वो सू भीड जहां पर ये हुई जहां पर ये रैली हो रही थी वहां पर पुलीस भी थी तो पहला सवाल ये है कि दिल्ली पुलीस क्या कर रही है कौन से महुरत का इंतजार कर रही है इनके खिलाफ कारवाई करने के लिए क्योंकि अगर ये भढ़काव भाशन नफरती भाशन नह होता है दूसरा कोट क्या कर रहे हैं क्यों नहीं संग्यान ले रहे हैं सब जगें यह speeches है क्या कोट अपनी ही बात को मानकर चुप बैठा हुआ है कि अगर नफरती भाशन भी हसके दिया जाए तो वह नफरती नहीं है अब तीसरे मुद्दे पर आ जाते हैं कि ऐसा यह क्यों करते हैं क्योंकि परवेश वर्मा ने दिल्ली के दंगों के दौरान भी ऐसी कुछ आपत्ती जनक बाते कहीं थी और नंके शोर गुर्जर को तो सब ने देखा था कैसे किसान अंदोलन में हाथा पाई और मार पीट करने इनके गुंडे पहुँच गए थे और खुद भी पहुँच गए थे ऐसा यह लोग इसलिए करते हैं क्योंकि इनको लगता है कि भारतिय जनता पार्टी में यह सबसे प्रबल तरीका है सक्सेस्फुल होने का सफल होने का इन सबके आराद दें सबके रोल मॉडल अनुराक ठाकुर जैसे लोग है मंच से नारा लगवाओ गोली मारो डैश को और उसके बाद जाकर कैबनेट मंत्री बन जाओ तो लोगों को लगता है यह सबसे शोर शॉट तरीका है सटीक ऐसे ही आगे बढ़ते जाना है अब बात आती है कि मोदी जी क्या चुप कीजिएगा आपका सांसद खड़ा होके मंच से पूर भहिशकार की सुवर होने की गंदी गंदी बाते कर रहे हैं आप क्या कीजिएगा मूक तर्शक ही बने रहिएगा पर मोदी जी पर कुछ और बोला जाए उससे पहले उनके छोटे भाई अरविंद केजरीवाल जी पर अभी दिल्ली में कुछ होता है मौन धारण कर लेते हैं दिल्ली में बुल्डोजर चला केजरीवाल जी चुप दिल्ली में जंतर मंतर पर काटू का नारा लगा केजरीवाल जी चुप दिल्ली में दंगे हुए केजरीवाल जी ने मौन धारण कर लिया और अब फिर से इस तो हिम्मत जुटाईए कभी तो सास जुटाईए जिन लोगों ने आपको वोड दिया इस जनता के लिए कभी तो खड़े होकर बोलिए और फिर से मैं मोदी जी से एक बात कहना चाहती हूँ जब विदेश्ची देशों ने आपके उपर प्रेशर बनाया था तो आपने तुरंद बिना समय विर्थ किये नूपुर शर्मा को फ्रिंज एलमेंट कहकर निकाल बाहर फेका था दूद की मक्ही की तरे ये बात अब फिर काम करते हिंदू मुसल्मान सब वहां काम करते हैं तो दिक्कत की बात यह है कि नफरत की आधी में इतने मत बह जाईए इतने मत खो जाईए कि राशनल थिंकिंग और जो राजधर्म है आपका वो आपको याद है राजधर्म है ना 2002 का पाठ पढ़ाया गया था आपको इस देश में कानून और विवस्था का पालन करवाना और देश वासियों की पूरता सुरक्षा करना आपका राजधर्म है आपकी नाक के नीचे आपका नफरती चिन्टू बना सांसद भड़काव भाशर देता है और आपके मुझे एक शब नहीं पूरता है दुर्भाग्य है इस देश का कि आप इस देश के प्रधान मंत्री है